नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं दांतों के दर्द को दूर करने के लिए आसान से घरेलू उपायों के बारे में, जो कि दांतों के दर्द को दूर करते हैं। लहसुन सबसे पहले औषधि है। लहसुन, इसमें एंटीबैक्टीरियल क्वालिटी होती है। लहसुन की कली को मैश करके उसमें नमक मिलाकर दर्द वाली जगह पर लगाएं, आपके दांतों के दर्द से राहत मिलेगी। इसके अलावा नमक, एक कप गुनगुने पानी में एक चम्मच नमक मिलाइए। इस पानी को थोड़ी देर मुंह में रख करके कुल्ला कीजिए। इससे दांतों के कीड़े शांत हो जाते हैं, दांतों में दर्द होना रुक जाता है। इसके अलावा अमरूद के पत्ते, कैविटी के कारण दर्द होने पर अमरूद के चार से पाँच पत्तों को पानी में उबालकर उस पानी से कुल्ला करें। पत्ते चबाने से भी आपको आराम मिलता रहेगा। इसके अलावा अदरक भी बेहद ही महत्वपूर्ण औषधि के रूप में कार्य करता है। इसके एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों से दर्द और सूजन दूर होते हैं। अदरक का पेस्ट लगाएं या अदरक चबाएं, दोनों ही दांतों के लिए अच्छे होते हैं। बर्फ, दर्द वाली जगह पर बर्फ रखने से ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाता है और दर्द का एहसास नहीं होता है वहाँ पर। इसके अलावा फिटकिरी, जी हाँ, फिटकिरी पाउडर को दर्द वाली जगह पर रखें, लार को बाहर थूकते रहें। फिटकिरी के पानी से कुल्ला करने से भी आपको आराम मिलता है, दांतों के दर्द से राहत मिलती है। इसके अलावा लौंग, इसमें यूजेनॉल होता है जो दर्द से राहत दिलाता है। दर्द वाली जगह पर लौंग का तेल लगाएं या लौंग दांतों के बीच दबा करके रखें, इससे आपके कीटाणु शांत हो जाते हैं दांतों के और दांतों में दर्द होना रुक जाता है। इसके अलावा हींग, दांत दर्द वाली जगह पर हींग लगाएं, लार को बाहर थूकते रहें, कुछ ही देर में दर्द गायब हो जाएगा। इसके अलावा सरसों ऑयल, जी हाँ, तीन से चार बूंद सरसों के तेल में एक चुटकी नमक डालकर दांत और मसूड़ों की मसाज करने से दांत के दर्द से राहत मिल जाती है। इसके साथ साथ कपूर भी है उपयोगी। दर्द वाली जगह पर कपूर रखने से आपको आराम मिल जाता है। हाँ, इस बात का ध्यान रखें कि इसको निगलना नहीं है, आपको इसे बाहर ही पिक करना है थोड़ी देर में। ये ऐसी औषधियाँ हैं जिनके प्रयोग से आप अपने दांतों की रक्षा कर सकते हैं, दांतों को सुरक्षित रख सकते हैं। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।